नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, आप जो वीडियो में देख रहे हैं, इस पौधे को आप देखकर पहचान लीजिए। इस पौधे सड़क के आजू बाजू में, जंगलों में, घर के आसपास आसानी से देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों, इसके इतने सारे फायदे हैं, अगर आप जानोगे तो चमत्कार हो जाओगे। इस पौधे के सहायता से आप दांतों के हर समस्या को दूर कर सकते हैं। इसके साथ साथ दांत, खाज, खुजली के समस्या ठीक कर सकते हैं। साथ में चेहरे के पिंपल्स, काले दाग को ठीक कर सकते हैं। इसके साथ साथ शरीर के फोड़े, फुंसी, चर्म रोग को भी ठीक कर सकते हैं। लेकिन किस तरह से इस्तेमाल करने का है, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो पूरा देखें। सबसे पहले दांत के समस्या के लिए, अगर दांत बहुत दर्द करता है तो क्या करना है, इसके पत्ते को चबा चबा कर उसका रस दांतों में लगने से दांतों का दर्द ठीक हो जाता है। साथ में अगर दांत हिलने लगता है, मजबूत नहीं है, इसका दातुन करने से दांत मजबूत होता है। साथ में अगर दांतों में कीड़े लग गया है तो इसके पत्ते को पीसकर दांतों में लप देने से दांतों का कीड़े मर जाते हैं। उसके बाद दांत खाज खुजली के समस्या के लिए, अगर दांत खाज खुजली हुआ है तो इसके पत्ते को सिलबट्टे में पीसकर उसका पेस्ट दांत खाज खुजली में लगाने से दांत खाज खुजली ठीक हो जाता है। साथ में चेहरे के पिंपल्स को ठीक करने के लिए, काले दाग को ठीक करने के लिए क्या करना है, इसके पत्ते थोड़ा सा ले लो और साथ में नीम के पत्ते थोड़ा सा ले लो और उसमें गांठ वाला हल्दी मिलाकर एक साथ सिलबट्टे में पीसकर उसका पेस्ट तैयार करो। पेस्ट को पूरे चेहरे में लगाने से चेहरे के काले दाग और पिंपल्स ठीक हो जाता है। दोस्तों, आज का ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।